पूरा वीडियो देखिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजेगा वोर्ड ने स्कूल संबद्दता के लिए आवेदन की आखरी तारीक बढ़ाई तीज यून तक भर सकेंगे एप्लिकेशन फॉर्म सेंटर वोर्ड सिकेंडरी एजुकेशन ने संबद्दता के लिए स्कूल के करने की आखरी तारीक बढ़ादी है आव स्कूल तीज यून तक एप्लिकेशन फॉर्म जमा कर सकते हैं इसके लिए उन्हें लेट फीस भी जमा नहीं देनी होगी इसके साथ ही वोर्ड ने अपग्रेडेशन और एक्स्ट्रेंशन के लिए भी समय सीमा बढ़ा दी है देश में बढ़ रही कोरोना संक्रमड के चलते वोर्ड ने ये फैसला लिया है सीवेसी दस्वी की परिक्षा इस्तगित हो चुके ये तो आप सभी को पता है वेजून को रिजल्ट भी आ जाएगा इस बारे में जानकारी नोटिफिकिशन के मताविक कोरोना के कारण मने हालादों पर बिचार करने और समीक्षा करने के बाद बोड ने नए समबदता के लिए ओनलाइन आवेदन की तारीक भी बढ़ा दी है इसके साथ ही अपग्रेडेशन और एक्स्टेंशन के लिए आवेदन जमा करने की तारीक को भी आगे बढ़ा दिया है इससे पहले वोड ने देश में कोरोना के कारण से पैदा हुए हालादों को देखते हुए दस्वी की परिक्षा कैंसल कर दी थी जबकि बारवी की परच्चाओं को फिलाल के लिए स्थगित कर दिया है CISCE समित कई बोर्ड ने भी परीचाओं को इस्थगित कर दिया था देश में कोरोना की दूसरी लहर के चलते CBSC ही नहीं नहीं बलकि कई राज़ों ने दसवी बारवी की परीचाओं को टाल दिया है इनमें CISCE UP पंजाब, महराष्ट, राजिस्थान, गुजरात और हर्याना समित अन्य राज़ी भी सामिल है इन सभी वोर्ड ने फिलाल बारवी की परीचाओं को टाल दिया है जबकि CISCE साहित कुछ राज़ों वोर्ड ने दसवी परीचाओं को कैंसल कर दिया इसके अलावा बारवी परीचाओं को आगे बढ़ा दिया गया है तो ये था आज का वीडियो, कैसे लगा आपको वीडियो जरूर बताईए इसमें जो important बात है वो ये है कि आपके जो संबद्दता के आवेधन लिये जाएंगे application form उसकी तारीक जो है तेशून कर दी गई है और आपसे लेट फीस भी नहीं लिया जाएगा तो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर से like, comment, share कर दीजे और चैनल को subscribe भी कर लीज़ोगा आप सभी का बहुत बहुत धन्यबाद वीडियो वाच करने के लिए